नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अभी अपना कार्य करते हैं, आश्रम में रहते हैं, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, सुखमय ज़िंदगी रहेगी कि नहीं, और आगे कितना सम्मान लाइफ में मिलेगा, कितना ज़्यादा धन कमा पाएंगे, एक सोर्स ऑफ इनकम कोई बना रहेगा कि नहीं। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे। और आगे व्यापार को भी लेकर इनके कुछ कंसर्न थे, धन प्राप्ति को लेकर भी इनके कुछ कंसर्न थे। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके इन सारे प्रश्नों को हम सुनेंगे और चीज़ों को बताएंगे। आपके हाथ पर ना गजब की अवस्था है, केतु पर्वत पर फिश है, और जिस भी व्यक्ति के केतु पर्वत पर फिश होता है वो व्यक्ति आकस्मिक धन लाभ करते हैं। अब देखो, एक बहुत बड़ा कंसेप्ट है, लोगों को बहुत बड़ी भ्रांति है कि उनको बैठे बैठाए धन आ जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको धन तभी आता है जब आप धन के लिए प्रयासरत रहते हैं। हो सकता है कि आपको एक आध बार नाकामयाबी भी आए, लेकिन उससे आपको दुखी नहीं होना, आपको प्रयासरत रहना है। अगर आपका भाग्य प्रबल होगा तो आपको धन भी आएगा, लेकिन उसके लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा। तो केतु पर्वत के बारे में और भी महत्वपूर्ण चीज़ें केतु पर्वत के विषय में या केतु पर्वत पर बनने वाले fish sign के विषय में और भी जो रोचक जानकारी होगी, जो महत्वपूर्ण जानकारी होगी, वो इस वीडियो के माध्यम से आपको देने का हम कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि केतु पर्वत पर फिश का क्या महत्व है और यह पर्वत कहाँ पर होता है। तो जितने व्यक्ति हैं जो palmistry में इंटरेस्ट रखते हैं, वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर आपने वीडियो को स्किप किया तो आप एक महत्वपूर्ण जानकारी को छोड़ देंगे। तो सबसे पहले चीज यहां पर नजर डालिए, ये वाला पोर्शन होता है केतु पर्वत। किसी के भी व्यक्ति के हाथ पर जो पोर्शन मैंने सर्किल किया उसको हम केतु का पर्वत कहते हैं। राहु के लिए एक अलग धारणा है, केतु के लिए एक अलग धारणा है। जिस भी व्यक्ति का केतु पर्वत प्रबल होता है, ऐसे व्यक्ति लेबोरियस होते हैं, मेहनती होते हैं। ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए देखा जाता है ज़िंदगी पर, और बिल्कुल भी नहीं घबराते। एक व्यक्ति होता है जो मेहनत से घबराता है, जो नाकामयाबी से घबराता है, और एक व्यक्ति होता है जो बिल्कुल नहीं घबराता है। उसके ज़िंदगी पर आगे बढ़ना ही एकमात्र लक्ष्य होता है, चाहे रास्ते में कितनी ही रुकावटें आ जाए, चाहे रास्ते में कितनी ही ऑब्स्टेकल क्यों ना आ जाए। तो केतु पर्वत जिसका भी प्रबल हो वह जिंदगी पर आगे बढ़ने के लिए हमेशा ही प्रयासरत रहता है।
अब केतु पर्वत पर ना ये जो चिन्ह मैं यहां पर से आपको दिखा रहा हूं, ये ये होता है मत्स्य का चिन्ह, किसी भी व्यक्ति के हाथ पर हो सकता है। अब केतु और राहु इसके फल को ना थोड़ा सा अभी भी अनिश्चितताओं में रखा जाता है, मतलब इसकी कोई निश्चितता नहीं है कि यही फल राहु और केतु देगा। कभी राहु आपको बहुत ज़्यादा धन दे देता है, कोई निश्चित फल नहीं है। कभी केतु आपको बहुत ज़्यादा धन दे देता है। वैसे भी इसको शैडो प्लैनेट्स कहते हैं, मतलब छाया ग्रह कहते हैं। इसका कोई खुद का अपना इसका कोई अस्तित्व नहीं होता, लेकिन पैसा देने के लिए ना बहुत कारगर ग्रह होता है। दो नंबर का पैसा, तीन नंबर का पैसा, ज़्यादा धन लाभ, आकस्मिक धन लाभ, अचानक आप करोड़पति बन जाते हैं, अचानक आप अरबपति बन जाते हैं, इन चीज़ों के लिए राहु माहिर है। और खास करके केतु मेहनत कराने के लिए माहिर है। तो अगर ये मत्स्य एक शुभ चिन्ह केतु पर्वत पर बनता है तो ऐसे व्यक्ति धनी बनते हैं। अब क्यों बनते हैं, ये आपके मन में जहन में एक प्रश्न उठ रहा होगा, क्योंकि ऐसे बहुत लोगों की हथेली पर देखा गया है जिस भी व्यक्ति के हाथ पर केतु पर्वत पर फिश बना है वो धनी बने हैं। तो जिस भी व्यक्ति के हाथ पर केतु पर्वत पर फिश होगा वो धनी बन सकते हैं। कैसे धनी बन सकते हैं? अगर आप घर में बैठे सोए रहेंगे तो आप धनी कैसे बनोगे? आपको धनी बनने के लिए ना प्रयास करना पड़ेगा। बेशक आप कितने ही भाग्य के प्रबल क्यों ना हो, आपको एक दो बार झटका भी लग सकता है, आपको एक दो बार रुकावट का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन अगर आपके अच्छे योग आपके हाथ पर हैं तो फिर आप रुकावट का सामना करने के बाद भी आगे बढ़ते हैं। तो केतु पर्वत पर अगर fish sign आपके अवस्थित है तो इस बात का यह परिचय कराती है, ये आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है। मतलब आकस्मिक धन लाभ इस संदर्भ में होता है अगर जातक कम भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो वो ज्यादा धन लाभ करते हैं, वो ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। ये इस बात का परिचय जरूर से कराता है। तो एक बहुत शानदार आकृति जिस भी व्यक्ति के हाथ पर है वो व्यक्ति लॉटरी से, सट्टे से, साथ ही साथ कोई व्यापार से पैसा कमा सकते हैं, कम इन्वेस्टमेंट में ज्यादा धन लाभ कर सकते हैं। तो केवल एक ही पॉजिटिविटी इनके हाथ पर नहीं थी, इसके उपरांत और भी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर थी जो इनको धनी बना सकती है। क्या थी वो? जैसे आपकी जीवन रेखा पर प्रगति के योग थे, जो कि जिंदगी पर प्रगति को दर्शाती है, इसको हम कहते हैं प्रोग्रेस लाइन। ये लाइफ में तरक्की को इंडिकेट करती है। समय समय पर जातक की जिंदगी पर बदलाव आता है जो कि एक पॉजिटिव बदलाव होता है। इसके उपरांत एक बहुत सुंदर भाग्य रेखा जो एक आयु के बाद सक्रिय है और एक भाग्य रेखा का ब्रांच यहां भी जुड़ा है। इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। जब भी मैं भाग्य रेखा पर डिस्कशन करूंगा तो इस महत्वपूर्ण रेखा के बारे में मैं आपको बताने का कोशिश करूंगा। आगे अगर मैं बढ़ रहा हूं तो एक बहुत सुंदर भाग्य रेखा आगे चल रही है, यहां से भी एक बहुत बढ़िया भाग्य रेखा है। तो भाग्य रेखा को लेके एक आयु के बाद तो बिल्कुल किंतु परंतु नहीं है, लेकिन एक सर्टन आयु तक भाग्य रेखा बिल्कुल भी आपके साथ नहीं थी। और एक बढ़िया रूप से दिखने वाली सूर्य रेखा आपके हाथ पर अवस्थित है। ये सूर्य रेखा इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति हंड्रेड परसेंट समझ लो, ऐसे व्यक्ति बड़े गुणी होते हैं और एक सोर्स ऑफ इनकम जिंदगी पर रहता है। एक क्षेत्र से ये पैसा जरूर से कमाते हैं।
और अगर प्रयास करें अगर प्रयास करें तो नौकरी के योग को भी बताता है। वो तो आपकी व्यक्तिगत इच्छा होती है, किसी को नौकरी करना है, किसी को नहीं करना है, किसी को व्यापार में मन लगता है, किसी को समाज सेवा में मन लगता है, किसी को भूम किसी को देव सेवा में मन लगता है, जैसे ये गुरु की सेवा किया करते हैं, तो वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। अगर आपको आगे नौकरी करने की भी इच्छा होगी या फिर कहीं ना कहीं से अगर आप नौकरी नहीं भी करते हैं किसी कारणवश, तो कहीं ना कहीं से आपके एक सोर्स ऑफ इनकम जरूर बने रहेंगे। तो ये इनकी पॉजिटिविटी। इसके उपरांत एक बहुत सुंदर मंगल रेखा है जो कि आगे इसके फल को मैं डिस्कशन करूंगा। कुछ बुध रेखा बन रही है, तभी आपके थोड़े इंटरेस्ट व्यापार में भी जाग रहे थे और धन लाभ के योग को भी ये बता रही है। तो थोड़ा सा व्यापार के भी योग आपके हथेली पर अवस्थित है, जो कि आपको व्यापार से धन लाभ अवश्य करा सकता है। तो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी। और केवल लाइंस में ही इनकी पॉजिटिविटी नहीं थी, रेख लाइंस के अलावा इनके ग्रहों में भी अच्छी पॉजिटिविटी थी। शुक्र काफ़ी प्रबल दिख रहा है मुझे, दोनों मंगल बढ़िया दिख रहा है, चंद्रमा सन मरकरी अच्छी दिख रही है मुझे। मतलब लगभग लगभग जो इनके ग्रह है ना, ये काफ़ी अच्छे कंडीशंस में है। तो इस बात का परिचय कराती है कि ऐसे व्यक्ति अच्छी ज़िंदगी बिताते हैं, कंफर्टेबल लाइफ बिताते हैं। तो ये तो हो गई पॉजिटिविटी। अभी हम विचार करेंगे नेगेटिविटी पर। बेशक आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होती है, लेकिन आपके हाथ पर नेगेटिविटी भी होती है। तो हमें नेगेटिव चीज़ों को भी ध्यान देके चलना है, हमें नेगेटिव चीज़ों पर भी ध्यान रखना है। तो नेगेटिविटी क्या है इनके हाथ पर? नेगेटिविटी अगर मैं इनके हाथ पर देख रहा हूं तो शुरुआती दौर से भाग्य रेखा का बिल्कुल भी साथ नहीं है। जब स्टार्टिंग फेज से भाग्य रेखा साथ ना हो तो ये इस बात का परिचय जरूर कराती है कि ऐसे व्यक्ति का जिंदगी थोड़ा स्ट्रगल में रहता है। ऐसे व्यक्ति के लाइफ में स्ट्रगल इनको काफ़ी देखना पड़ता है, काफ़ी हद तक इनकी ज़िंदगी स्ट्रगल में रहती है। तो ये थोड़ी सी स्ट्रगल को इंडिकेट जरूर कर रहा था। उसके उपरांत अगर मैं आगे देख रहा हूँ तो यहाँ पर से दबाव है। ये दबाव इंडिकेट कर रहा है कि बचपन इनका बहुत ही अच्छा नहीं बीतता है। ऐसा भी नहीं है कि इनका बचपन काफ़ी बढ़िया बीता हो, काफ़ी अच्छा बीता हो, ऐसा भी नहीं है। तो बचपन में किसी ना किसी प्रकार की परेशानी, किसी न किसी प्रकार की समस्याओं से ये परस्पर अवगत रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा पारिवारिक समस्याएं भी इन्होंने देखी होगी। बिल्कुल भी ईजी नहीं रहा है इनको ज़िंदगी पर आगे बढ़ना, ये इस बात का परिचय करा रही है। और ये दो चीज़ों से तो बिल्कुल कंफर्म हो रही है। एक तो आपकी शुरुआती दौर से तो भाग्य रेखा नहीं थी, जो कि आपके बीस में बाईस में साढ़ की आयु, अभी इनकी तीस वर्ष की आयु है, तो बाईस में तेईस में साढ़ की आयु तक ना प्रॉब्लम्स को तो ये बता रही थी ज़्यादा। उसके बाद हल्की हल्की प्रॉब्लम्स कम होनी शुरू हुई होगी और थोड़ा सा ज़िंदगी पर आगे बढ़ पाए होंगे। ये दो नेगेटिविटी। इसके बाद और क्या नेगेटिविटी इनके हाथ पर थी? हाँ चलो बुद्ध रेखा इनकी है जरूर, लेकिन इस बुद्ध रेखा में ना अगर आप ठीक से देखेंगे तो बहुत ज़्यादा लाइट नहीं है।
तो अगर किसी रेखा में बहुत ज़्यादा चमक ना हो, बहुत ज़्यादा लाइट ना हो, तो इस बात का परिचय जरूर कराता है कि इस रेखा का इनको विशेषतम फल नहीं मिलेगा इनके ज़िंदगी पर। इस रेखा का इनको विशेषतम फल नहीं मिलेगा, फल में कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार की किंतु परंतु बनी रहेगी। तो यहाँ पर से ये एक चीज़ को तो जरूर बता रहा था कि लाइंस विजिबल ना होने की स्थिति में जातक को बहुत अच्छे फल नहीं मिल पाते हैं। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, यहाँ पर से चीज़ें बड़ी क्लियर है, बड़ी क्लियर है। तो ये इनकी नेगेटिविटी थी। इसके उपरांत हल्की हल्की जीवन रेखा पर से कुछ लाइंस जो थोड़ी थोड़ी समय समय पर हल्की विपरीत परिस्थिति को बताते हैं। मतलब लाइफ में कुछ ऐसा समय भी आप देखते हैं अपनी ज़िंदगी पर, ऐसे समय से भी आप गुजरते हैं अपनी ज़िंदगी पर जिस समय थोड़ा स्ट्रगल आपके लाइफ में होता है, थोड़ा नहीं इवन ज़्यादा स्ट्रगल आपकी ज़िंदगी पर होता है। मतलब किसी भी प्रकार की कामयाबी आप पाना चाह रहे हैं तो कहीं ना कहीं किसी कारणवश आपके कुछ ऑब्स्टेकल आ गए, कुछ लफड़े आ गए, कुछ समस्याएं आ गई, ये इस बात का परिचय जरूर से कराता है। तो ये तो हो गई इनकी नेगेटिविटी। अब प्रश्न थे कि आगे धन कमा पाऊंगा कि नहीं, तो व्यापार के क्या योग है। तो देखो, व्यापार की रेखा आपके हाथ पर जरूर से बन रही है। अगर आप व्यापार करना चाह रहे हैं, अगर आप व्यापार करना चाह रहे हैं तो व्यापार आप कर सकते हैं और व्यापार से धन लाभ भी कर सकते हैं, वो तो आपकी इच्छा है। अब देखो, व्यापार में बहुत सी चीज़ें होती हैं, जैसे हम किसी संस्थान के लिए कार्य करते हैं, अपना साइड से कुछ कर लो, या फिर किस चीज़ का व्यापार करो तो घर से दूर का व्यापार कर लो, जैसे घर से दूर में जाके कोई दुकान डाल दो, ये कर लो, क्योंकि आपकी जो एक रेखा है ना, ये थोड़ी नेटिव प्लेस से देर के दूर के तरक्की को बता रही है। मतलब जो आपका जन्मभूमि होता है ना, वो आपका कर्म भूमि नहीं होता है, ये इस बात का परिचय जरूर करा रही है। तो यहां पर से ये एक भाग्य रेखा का ब्रांच था जो स्पष्टता के साथ इस बात का परिचय करा रहा था। हालांकि चंद्रमा से जुड़ा हुआ व्यापार किया जाए उसमें भी धन लाभ के योग को तो ये बता ही देता है। चंद्रमा से जुड़े किए गए व्यापार में धन लाभ होता है, पैसे जिंदगी पर आते हैं, ये इस बात का परिचय तो जरूर कराता है। बाकी चीज़ें ठीक है। बाकी अभी इनके आगे की ज़िंदगी को लेके था, तो अभी मैं इनके जीवन रेखा से चीज़ों को कवर कर देता हूँ, जिससे आपको समझने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी और मुझे बताने में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। तो lifeline क्या बता रही है, काफ़ी इंडिपेंडेंट नेचर के हैं आप, कुछ प्रगति के योग आपके जीवन रेखा पर जरूर है जो ज़िंदगी पर तरक्की को बताती है, लेकिन फिर भी बचपन बहुत अच्छा नहीं बीता होता है। एक तरक्की का योग आपके अठारह वर्ष के आसपास है, तो कुछ थोड़ा सुधार अठारह वर्ष में दिखा होगा। फिर एक आपके बाईस तेईस में था, यहाँ भी एक सुधार। फिर एक चौबीस वर्ष के आसपास था, चौबीस वर्ष के बाद ना थोड़ा ज़िंदगी ठीक रहा है, लेकिन फिर भी किसी बड़ी कामयाबी के लिए ना, किसी प्रकार के कामयाबी के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ रहा है। ये लाइंस आपके कंटिन्यू तीसवें इकतीसवें साल के आयु तक बने हुए हैं। तो जब भी ये वाली अवस्था आपको किसी के भी हाथ पर दिख जाए तो इसको हम कहते हैं विपरीत परिस्थिति वाली अवस्था। मतलब विपरीत परिस्थिति में बना हुआ राज्य, मतलब आज जातक जिंदगी पर आगे बढ़ते हैं, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ते हैं, लेकिन ऑब्स्टेकल भी लाइफ में रहता है।
लाइफ में रुकावटें भी रहती हैं, ये इस बात का परिचय करा रहा है। तो ये रुकावटों वाली रेखा है जहां पर से आप आगे तो जरूर बनेंगे, लेकिन कहते हैं ना कि हम काफ़ी मेहनत करके आगे बढ़े हैं, ये आप हमेशा बोलोगे। और एक व्यक्ति कहता है कि मैं तो ऐसे ही आगे बढ़ गया, मैं तो भाग्य मैं तो भाग्यशाली था, मुझे तो सब कुछ ऐसे ही मिल गया, तो वो वाली बात नहीं है। इकतीस वर्ष की आयु तक, इकतीस वर्ष के बाद एक बत्तीस वर्ष में तरक्की है, तैंतीस में है, फिर आपकी अच्छी प्रोग्रेस लाइन है, फिर एक पैंतीस में है, फिर एक सैंतीस में है, फिर एक आपके उनचालीस चालीस तक तो कंटिन्यू बनी हुई है। तो बत्तीसवें साल के बाद आप ऐसा फील करेंगे, आपको ऐसा अनुभव होगा कि आप ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं, आपके ज़िंदगी पर आपको ज़्यादा तरक्की दिख रही है। चालीस के बाद फिर भी चीज़ें हैं, चौवालीस में एक तरक्की है, फिर मान के चलो एक आपकी अड़तालीस में है, फिर एक पचास साल के आसपास भी तरक्की है, फिर एक बड़ी तरक्की आपके छप्पन वर्ष, ये हाँ ये मान के चलो संतावन अंठावन, अंठावन से लेके सिक्सटी एट, तो एक बड़ा ट्रायंगल है। फिर एक फिशनुमा आकृति यहाँ भी देख लो आप, यहाँ पर एक त्रिभुजनुमा आकृति देख लो आप, यहाँ पर से जीवन रेखा आपकी काफ़ी प्रबल है। मतलब lifeline को अगर मैं देख रहा हूँ तो ये दीर्घायु योग को संबोधित कर रही है, और अगर दो दो त्रिभुज आपके केतु पर्वत के आसपास दिख जाए या जीवन रेखा पर दिख जाए तो ये धन संचय को बताता है। तो जिंदगी के लास्ट में भी कभी कभी क्या होता है ना कि आपके द्वारा लगाए गए कोई पेड़ बहुत ही अच्छा फल देते हैं। मतलब आप अपने लाइफ में अपने पचासवें साल तक कुछ ऐसा जरूर करोगे जो आपके लाइफ के एंड तक चलता रहेगा और आप उसका आपको उसका काफ़ी सम्मान मिलेगा और आप काफ़ी अच्छा अर्न कर पाएंगे। मतलब कहते हैं ना अपने भविष्य के लिए तुमने क्या बचाया, तो ऐसे व्यक्ति अपने भविष्य के लिए बचाते हैं और जिसका उनको काफ़ी रिटर्न मिलता है। जैसे आप कोई पॉलिसी करते हैं, पचास साल के बाद आपको करोड़ों में भी पैसा मिल सकता है, अभी से कम जमा ही करो फिर भी आपको करोड़ों में मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं ये इस बात का परिचय करा रही है कि आने वाले समय में कुछ बढ़िया रिटर्न आपको मिलेगा आपके भविष्य में, आप जब आपकी जब आयु पचास पचपन के पार हो जाएगी। ये काफ़ी अच्छी मंगल रेखा है जो आपके दीर्घायु सेंस में बातों को बहुत ही अच्छे तरीके से जस्टिफाई कर रही है। अगर मंगल रेखा किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसे व्यक्ति दीर्घायु होते हैं, इस बात का परिचय तो कराती है डेफिनेट रूप से, अगर जीवन रेखा बड़ी हो तो, जो कि इनके हाथ पर प्रॉपरली अवस्थित है। मैं आगे देखता हूं इनके हाथ पर और क्या है, तो ये इनका पॉजिटिव और नेगेटिव और इनके महत्वपूर्ण सवाल थे। अभी इनके तरीका हम जलन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। ये रेक्टेंगल पाम है, काफ़ी ज़िद्दी प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं आप, काफ़ी जिद होता है, बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना है, अपने जिद के दम पर ये लोग आगे बढ़ते हैं और ज़िद्दी प्रवृत्ति के व्यक्ति होते हैं। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आ जाता है। प्लैनेट्स कहीं ना कहीं गद्देदार हैं और बहुत ज़्यादा गद्देदार नहीं है तो फिर भी थोड़ा शारीरिक श्रम करना पड़ता है। अगर ये बहुत ज़्यादा गद्देदार होता तो थोड़ा शारीरिक श्रम कम करना पड़ता, मानसिक श्रम से ही आपका कार्य चल जाता, लेकिन आंशिक रूप से गद्देदार है तो शारीरिक श्रम करना पड़ेगा, लेकिन लास्टली आपको तरक्की जरूर मिलेगी।
फिर मैं आपके थंब को देख रहा हूँ तो यहाँ पर से इच्छा शक्ति मुझे ठीक दिख रही है, यह आकृति है। जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी डेफिनेट रूप से आपको मिल जाएगा, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है। और ये यहाँ पर से देख लो बढ़िया लाइन्स है, तो ये ट्रायंगल्स भी आपके हथेली पर अवस्थित है, तो कहीं ना कहीं आपके महत्वाकांक्षी नेचर का परिचय कराती है। जातक काफ़ी महत्वाकांक्षी है, अपनी ज़िंदगी पर बहुत कुछ करने की इच्छा और तमन्ना रखते हैं, अपनी ज़िंदगी पर ये लोग बहुत कुछ करके दिखा भी देते हैं। एक बढ़िया थंब है, इच्छा और तर्क शक्ति दोनों ही आपकी अच्छी है, तो जातक बहुत ही अच्छी इच्छा शक्ति के मालिक है, बहुत ही अच्छा तर्क शक्ति है। लेकिन हाँ, थंब का लेंथ थोड़ा छोटा है तो ये थोड़ा गुस्सैल प्रवृत्ति को बताता है। ऐसे व्यक्ति को अपने गुस्से पर नियंत्रण करना चाहिए। अगर आपको गुस्सा आ रहा है तो, नहीं आ रहा है तो वेल एंड गुड, नहीं तो ऐसा थंब वाले व्यक्ति गुस्से में नियंत्रण खो देते हैं, और जब नियंत्रण खो देते हैं तो फिर नियंत्रण खोने के बाद तो आप क्या कर रहे हो आपको पता भी नहीं रहेगा। तो इस बात का ध्यान रखना कि कभी भी आपका गुस्सा आएगा ना वो काफ़ी खतरनाक होगा, तो उस पर आपको नियंत्रण रखना है। मेरी बातें आपके दिमाग में और कोई घूमे या ना घूमे, इस ये बात तो जरूर घूमनी चाहिए, क्योंकि जैसा आपका थंब का बनावट है ऐसे व्यक्ति बहुत वायलेंट हो जाते हैं। मैं आगे देखूँ तो यहाँ पर समझदारी का लूप ठीक है, बाकी समझ ये आपकी बहुत ही अच्छी लाइन है तो आपके दिल को बड़ा अच्छा बता रही है। ऐसे व्यक्ति अच्छे दिल के व्यक्ति है, दूसरे के लिए करना इनको पसंद है और बेशक रूप से ये करते भी हैं। ये छोटी है, इंसान बहुत ज़्यादा हिम्मती है, सूर्य फिंगर लंबा हो तो आपकी हिम्मत का परिचय कराता है। ये टिंड कर अच्छी धार्मिक आस्था सैटर्न फिंगर आपके मेहनत को बताता है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता ही रहा है। बुध फिंगर लगभग लगभग फर्स्ट बैलेंस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल का परिचय करा ही रहा है। जातक की वाक्पटुता बड़ी अच्छी होती है, चीज़ों को बड़ी गहराई पूर्वक समझते हैं, साथ ही साथ समझाने का भी दम रखते हैं। लगभग लगभग सारे ही प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशंस में हैं, तो ये राज्यों कारक अवस्था को बता रही है, साथ ही साथ स्ट्रेंथ को भी इंडिकेट कर रही है। मतलब प्लैनेट्स के साथ साथ लाइंस बड़े लंबे हैं और नहीं लाइंस नहीं फिंगर बड़े अच्छे हैं, तो ये मेहनती नेचर को बता रही है। जातक काफ़ी मेहनती होते हैं। मैं आगे देख लो तो जुपिटर यहाँ से दबाव है, स्ट्रगल डेफिनेट रूप से ये स्ट्रगल को बता ही देता है। जातक की ज़िंदगी पर इस अवस्था में स्ट्रगल ना हो इस ये तो कंफर्म है, होता ही है। बाकी थोड़ा सा एक स्क्वायर जैसा आकृति बन रहा है जो आने वाले समय में कुछ एक राहत की सांस जरूर दिला रहा है कि आपको इसके रिगार्डिंग बत्तीस वर्ष के बाद अच्छा फल मिल सकता है। वैसे बृहस्पति थोड़ा गड़बड़ है, इसका रेमेडी तो कर ही लेना चाहिए। इसका रेमेडी करने के बाद चीज़ें काफ़ी अच्छी रहेंगी। मस्तिष्क रेखा बहुत अच्छी है, दिमाग के तेज़ व्यक्ति हैं, माइंड में किसी प्रकार की कमी नहीं है। ट्रायंगल से जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी मुझे दिख रही है, थोड़े इमोशंस का परिचय करा रही है। बचपन में थोड़ा बाईस तेईस वर्ष तक मानसिक तनाव के योग को बता रही थी, इमोशनल तनाव। उसके बाद भी ये काफ़ी अच्छी हृदय रेखा के साथ लाइंस बड़े अच्छे हैं जो कि थोड़े बहुत भावुकता का परिचय करा रही है। बाकी हृदय रेखा ठीक है, इंसान तेज़ होते हैं, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है। ऐसे व्यक्ति बहुत तंदुरुस्ती के साथ आगे बढ़ते हैं, दिल दिमाग के भी बहुत तंदुरुस्त होते हैं, बिल्कुल संदेह नहीं है। आगे मैं देखो तो यहाँ से दबाव व्यक्ति मेहनती है। डिस्टर्ब शुक्र वाले था आपके हाथ पर, ये मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को बताता है। ये एक सरकारी क्षेत्र से धन लाभ है, अगर आपने प्रयास किया तो धन लाभ आपको हो सकता है। बाकी ये सब लाइंस परोपकारी लाइन्स है, ज़्यादातर परोपकारी होते हैं। भाग्य रेखा मैं देख रहा हूँ जिंदगी के लास्ट तक है तो भाग्य का साथ और ये थोड़ा डिस्टर्ब शुक्र वाला जरूर था, जातक का थोड़ा सा माइंड फ्लक्चुएट ये कराता है डेफिनेट रूप से। उसके उपरांत एक बहुत बढ़िया लाइन ऑफ एजुकेशन इस बात का परिचय कराता है, काफ़ी समझदार प्रवृत्ति के हैं। सूर्य रेखा अच्छी, एक अच्छा सम्मान मिलता है आपको आपकी ज़िंदगी पर। और एक स्क्वायर जरूर है जो कि अड़तीसवें साल के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी के सुख को बता रहा है, नहीं तो एक प्रॉपर्टी तो डेफिनेटली आप बनाओगे। सूर्य रेखा एक अच्छी है आपके हाथ पर, अगर आपने प्रयास किया तो नौकरी के भी योग है आपके हाथ पर। एक सोर्स ऑफ इनकम लाइफ में बना रहता है जब ऐसे सूर्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ पर हो। बाकी ये लाइंस बड़े अच्छे आपके हाथ पर, ये इंडिकेट कर रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति डेफिनेट रूप से ऐसे व्यक्ति बहुत तेज़ होते हैं, एक्सट्रीम तेज़ तेज़ी वाले नेचर को ये बता रही है और समझा रही है। सन मरकरी काफ़ी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, नो डाउट। और दोनों मंगल बढ़िया है तो काफ़ी एनर्जेटिक एनर्जी में इस बार कहीं कोई कमी नहीं है। मंगल आपके लॉजिकल सेंस में भी बातों को बताता है, ज़्यादातर काफ़ी लॉजिकल होते हैं, समझदार प्रवृत्ति के होते हैं, मेहनती होते हैं। चंद्रमा काफ़ी अच्छा कंडीशंस में है। ये कुछ लाइन्स है जो घर से दूर की उन्नति को बता रहा है। शुरुआती दौर से भाग्य रेखा नहीं थी, ये कुछ यात्रा के लाइन्स है। शुरुआती दौर में भाग्य रेखा बिल्कुल नहीं थी, बाईस वर्ष के बाद थोड़ी साथ थी, छब्बीस वर्ष के बाद ज़्यादा बढ़िया, छत्तीस वर्ष के बाद बहुत कमाल है, जिंदगी के लास्ट तक बेमिसाल है। बुध रेखा बहुत विजिबल नहीं है, होगी तो ये काफ़ी अच्छा धनलाभ कराती है। फिर तो मैंने बता दिया आकस्मिक धनलाभ को बता रहा है, ज़बरदस्त जीवन रेखा, मंगल रेखा कमाल है। आयु दीर्घायु तो इस लग्जरी के लाइन्स भी है वो आपको मिलेगा। थोड़ा स्ट्रेस शुरुआती दौर में रहे होंगे। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, पैसा जिंदगी पर आता ही। शुक्र बढ़िया, शादी के बाद भाग्योदय। ये कुछ लाइन्स है तो थोड़े टेंशन को इंडिकेट कर रहा है। बाकी मंगल प्रबल है तो जातक उतना कोई चिंता भी नहीं करते, ऐसा भी नहीं है कि काफ़ी चिंता करते हैं, काफ़ी सोचते रहते हैं। थोड़ा टेंशन होता है, इंसान थोड़ा सोच सकता है इनिशियल स्टेज में, लेकिन जब भी वो फाइनल स्टेज में जाएगा तो वो सोचना बिल्कुल बंद कर देगा। तो वैसे कोई हथेली पर प्रॉब्लम्स मुझे दिख नहीं रही, आगे की ज़िंदगी भी आपकी काफ़ी बेहतर है। तो ये था इन हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखाना चाहते हो और बहुत सही जानकारी पाना चाहते हो तो हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।